Abhyaskul classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक important topic poverty, that is गरीबी। ठीक है, तो इस topic को डिस्कस करेंगे। ये आपके पास HCS exam और यूपीएससी exam के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है। आपको एक जनरल आइडिया देखने को मिलेगा कि सबसे पहले गरीबी होती क्या है, इसकी डेफिनेशन क्या है, आपने इसे कैसे डिफाइन किया कि कौन गरीब होगा और कौन अमीर होगा। फिर गरीबी को मेज़र करने के लिए, poverty को मेज़र करने के लिए आपके पास कुछ विदेशी मेथड्स हैं और कुछ देसी मेथड्स हैं। उसकी ट्रिक्स देखेंगे हम कि उसे कैसे याद रखना है। उसके बाद हमें देखना है कि poverty को रिमूव करने के लिए क्या-क्या कदम सरकारों ने उठाए हैं। तो शुरू करते हैं। अगर poverty को डिफाइन करना हो तो poverty क्या होता है? Lack of insufficient money, lack of insufficient money किस चीज़ के लिए? To meet the minimum requirement, to meet the minimum standard of living including food, clothing and shelter. रोटी, कपड़ा और मकान के लिए जो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स होती है उसके लिए जो आपके पास मनी होती है उसकी कमी होना। अब इसके लिए कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है, मतलब गरीबी के रीजंस क्या हैं? तो एक तो फैमिली प्लानिंग नहीं होगी, फैमिली प्लानिंग नहीं होगी तो बर्थ रेट आपका इंक्रीज करेगा, बर्थ रेट इंक्रीज करेगा तो चाइल्ड लेबर इंक्रीज होगी, इसका मतलब एजुकेशन नहीं होगी, एजुकेशन नहीं होगी तो फिर आपके पास, अ, स्किल्स नहीं होगी तो जॉब्स नहीं होंगी, तो poverty होगी। लार्ज फैमिली होगी तो आपके पास इनसफिशिएंट फूड होगा, इनसफिशिएंट फूड होगा तो मेलन्यूट्रिशन होगा, ठीक है, तो इसका मतलब insufficient mental and physical capacity, और जो फाइनेंशियल प्लानिंग है उसकी कमी है, फाइनेंशियल इंक्लूजन नहीं है लोगों का, मिस गवर्नेंस है, टेररिज्म है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं कि जो poverty को लीड करती हैं, जिसके कारण poverty होती है। तो poverty होती lack of sufficient money to meet the minimum requirement of food, clothing and shelter. Next है एक आपके पास विशियस सर्कल ऑफ poverty के नाम से एक topic है। नेक्स्ट है विशियस सर्कल ऑफ poverty. इसका मतलब क्या है? सबसे पहले ये ना दो तरीके से डिफाइन होती है। एक तो होती है सप्लाई साइड से, सप्लाई साइड से सप्लाई साइड से कैसे होगा कि मान लेते हैं कि एक पुअर पर्सन है, पुअर पर्सन है, उसकी इनकम लो है, इनकम लो होगी इसकी, इनकम लो है, इसकी इनकम लो है तो इसकी सेविंग्स भी कम होंगी, सेविंग्स लो होंगी। अगर इसकी सेविंग्स लो है तो ये जो भी इन्वेस्टमेंट करेगा वो भी कम ही कर पाएगा, इन्वेस्टमेंट लो होगी इसकी, ठीक है, तो ये अपना बिजनेस को स्टार्ट नहीं कर पाएगा या बूस्ट अप नहीं कर पाएगा, एक्सपेंड बिजनेस नहीं कर पाएगा ये, एक्सपेंड बिजनेस, और एक्सपेंड बिजनेस नहीं कर पाएगा तो उसकी इनकम इंक्रीज नहीं होगी तो वो फिर से पुअर वाली कैटेगरी में जाए-, जाएगा। तो सप्लाई साइड में आपको सिर्फ एक चीज़ याद रखनी है कि सेविंग्स लो होगी, एस फॉर सप्लाई और एस फॉर सेविंग्स, तो ये इंपॉर्टेंट है vicious circle of poverty. Second vicious circle of poverty आप डिफाइन कर सकते हो डिमांड साइड से। किससे? डिमांड साइड से, कि डिमांड ही कम हो रही है उसकी वजह से poverty का विशियस सर्कल कैसे कंप्लीट हो रहा है।
सबसे पहले लो इनकम है, पॉवर्टी है तो लो इनकम है, लो इनकम है तो डिमांड कम है, लो डिमांड है, लोगों को फ्रिज नहीं चाहिए, टीवी नहीं चाहिए, एसी नहीं चाहिए, तो इसका मतलब कि low capital investment by companies, low investment by the companies, मतलब फ्रिज नहीं बिक रहे तो कंपनियाँ फ्रिज क्यों बनाएँगे, बाय कंपनीज। इसके बाद अगर वो इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगी कंपनीज तो उससे जॉब्स नहीं क्रिएट होंगी, नो जॉब्स, कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स नहीं लग रही तो उसकी वजह से जॉब्स नहीं क्रिएट होंगी और इसकी वजह से आपके पास मोर पॉवर्टी या लो इनकम। तो डिमांड साइड से आपके पास लो डिमांड होती है और सप्लाई साइड से सेविंग्स लो होती है, तो विशियस सर्कल में ये दोनों चीज़ें हैं। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि इकोनॉमिक्स का नोबेल जो 2019 में मिला था वो ग्लोबल पॉवर्टी एलिवेशन के लिए मिला था। 2019 में जो नोबेल मिला था वो किसके लिए मिला था? ग्लोबल पॉवर्टी एलिवेशन के लिए मिला था, ठीक है। इससे पहले इकोनॉमिक्स में नोबेल्स किस किस को मिल चुके हैं? एक तो 1998 में वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए अमर्त्य सेन को मिला था, वेलफेयर इकोनॉमिक्स के लिए अमर्त्य सेन को मिला था। उसके बाद 2022 में, 2022 में banks role in financial crisis, ये वेरानके, डगलस, फिलिप, इन तीन लोगों को मिला था। थोड़ा आइडिया रखना है आपको इस चीज़ का। उसके बाद पॉवर्टी को मेज़र करने के लिए विदेशी मेथड, विदेशी मेथड का मतलब वर्ल्ड बैंक कैसे मेज़र करती है। वर्ल्ड बैंक सिंपली ये बोलती है कि अगर आप 2.15 डॉलर से कम कमा रहे हो तो आप गरीब हो, अगर आप इससे कम पैसे कमा रहे हो एक दिन में तो आप बिलो पॉवर्टी लाइन हो, ठीक है। तो इसका जो मेज़र करने का तरीका वो एब्सोल्यूट पॉवर्टी है। वो क्या है? एब्सोल्यूट पॉवर्टी, कि अगर एक लाइन खींच दी, अगर आप इससे कम कमा रहे हो तो वो एब्सोल्यूट पॉवर्टी में हो। वर्ल्ड बैंक ने एक रिपोर्ट, अ, पब्लिश की थी, poverty and the shared prosperity, important है ये, poverty and the shared prosperity, ये आपको याद रखनी है। उसके बाद है विदेशी मेथड में UNDP, United Nation Development Programme, ये क्या करते हैं, एमपीआई को इंट्रोड्यूस करते हैं, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। तो इसके अकॉर्डिंगली क्या है कि 16% इंडियन जनता जो है वो पुअर है, वो गरीब है। तो इसका मेजरमेंट करने का तरीका क्या होता है कि ये तीन पैरामीटर्स पे क्वेश्चन पूछेगा, एक हेल्थ के ऊपर पूछेगा, ठीक है, एक एजुकेशन के ऊपर पूछेगा, एक, अ, लिविंग स्टैंडर्ड्स के ऊपर क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, लिविंग स्टैंडर्ड। तो इनके ऊपर क्वेश्चन पूछेगा, डाटा कलेक्ट करेगा और उसके बेसिस पे निकालेगा कि आप पुअर हो या नहीं हो। तो वर्ल्ड बैंक का आपको याद रखना है, वर्ल्ड बैंक का क्या है, एब्सोल्यूट पॉवर्टी का कंसेप्ट है। अगर आप 2.15 डॉलर से कम कमा रहे हो तो आप गरीब हो। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ये एमपीआई निकालता है, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। इसके अकॉर्डिंगली सोलह परसेंट लोग पुअर है, मतलब तेईस करोड़ लोग इंडिया में गरीब है। विदेशी मेथड्स में अगला जो थर्ड आता है वो आपके पास है गिन्नी कोफिशिएंट। गिन्नी कोफिशिएंट आपसे पूछा जा सकता है किससे रिलेटेड है, तो इसका मतलब है कि ये इनइक्वालिटी बताता है। क्या बताता है ये? Inequality, formula for measuring inequality. ये किस चीज़ के साथ एसोसिएटेड है? जब भी गिन्नी कोफिशिएंट आए तो आपको एक वर्ड क्लिक करना चाहिए, इनइक्वालिटी और लॉरेंस कर्व। कौन सी कर्व? लॉरेंस कर्व, ठीक है। ये कहते हैं कि अगर इसकी वैल्यू जीरो आ रही है, गिन्नी कोफिशिएंट की वैल्यू जीरो है, तो इसका मतलब परफेक्ट इक्वालिटी है, परफेक्ट इक्वालिटी। और इसकी वैल्यू अगर हंड्रेड परसेंट आ रही है तो इसका मतलब परफेक्ट इनइक्वालिटी है, इसका मतलब परफेक्ट इनइक्वालिटी। उसके बाद आपके पास एक है global social mobility report, global social mobility report important है ये रिपोर्ट, ठीक है। इसे कौन पब्लिश करते हैं? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम रिलीज करती है। इसका पर्पस क्या होता है? मान ले, मान लेते हैं कि एक फैमिली है, इस फैमिली के बाद जो अगली फैमिली आएगी ना, मतलब कि जो बच्चे आएंगे, फ्यूचर फैमिली होगी, अगर वो एक बेटर लाइफ जी रही है कंपेरेटिवली पिछली जनरेशन के, तो हम बोलते हैं कि इसकी पॉजिटिव सोशल मोबिलिटी है। क्या है? पॉजिटिव सोशल मोबिलिटी, मतलब जो अगली जनरेशन है वो पिछली जनरेशन के कंपेरेटिवली बेटर लाइफ स्पेंड कर रही है, ठीक है। तो इस केस में नंबर वन पे डेनमार्क है और इंडिया तो आपको पता है सेवेंटी सिक्स नंबर पे है, मतलब बहुत पीछे होता है ऐसी चीज़ों में। तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है टू पॉइंट वन फाइव से नीचे कमा रहे हो, गरीब हो। UNDP multi dimensional poverty index, Gini coefficient inequality को मेजर करेगा। ग्लोबल सोशल मोबिलिटी रिपोर्ट ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालती है और इसका मतलब ये होता है कि पॉजिटिव सोशल मोबिलिटी कब होगी? अगर अगली जनरेशन पिछली जनरेशन के कंपेरेटिवली बेटर लाइफ स्पेंड कर रही है। फिर उसके बाद आपके पास एक और रिपोर्ट है, world inequality report. World inequality report question पूछा जा सकता है कि इसे कौन पब्लिश करते हैं, तो कौन पब्लिश करते हैं इसे? World inequality lab. World inequality lab ये इसे पब्लिश करती है। आंसर में आ सकता है world bank, UNDP, world economic forum और वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब, तो इसे पब्लिश करती है वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब। नेक्स्ट है एक ऑक्सफैम इनइक्वालिटी आपके पास, ऑक्सफैम इनइक्वालिटी इंडेक्स है, ठीक है। ये आपके पास यूके का एक एनजीओ है, यूकेज एनजीओ ऑक्सफैम, वो पब्लिश करता है ये, ठीक है। ये बताते हैं कि गवर्नमेंट कितनी सीरियस है to reduce inequality, Oxfam inequality index. तो पांच छह इंडेक्स हो गया आपके पास, मोर देन इनफ है। अब मूव ऑन करते हैं देसी मेथड के ऊपर। किसके ऊपर? देसी मेथड के ऊपर।
90% से ज़्यादा चांसेज है कि आपको इसमें से क्वेश्चन देखने को मिलेगा किसी ना किसी एग्जाम में या फिर टेस्ट सीरीज में। तो इसमें सबसे पहले अलग कमेटी है। कौन सी कमेटी है? अलग, या कोई भी कमेटी बोलिए आप, अलग कमेटी। आपको याद रखना है कि ये कमेटी बनी कब थी? 1979 में। सेकंड है आपके पास सुरेश तेंदुलकर। सुरेश तेंदुलकर, सुरेश तेंदुलकर कब बनी थी? 2005 से लेके 2009 के बीच में। उसके बाद बीच में एक लकड़वाला कमेटी आई थी, लकड़वाला कमेटी ये आई थी आपके पास 1993 में। लास्ट है आपके पास रंगराजन, रंगराजन कमेटी ये आई थी 2012 से 14 के बीच में। अब देखो ध्यान से सुनना, इसे याद कैसे करना है। अलग कमेटी ये कब आई थी? नौ और नौ को अलग कर रहे सात, तो अलग कमेटी आई थी 1979 में। सुरेश तेंदुलकर, जो क्रिकेट में तेंदुलकर का एरा था वो 2005 से लेकर 9 तक के बीच में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट था, तो इसे आप याद रख सकते हो ऐसे। रंगराजन तो 2012 से 14 के बीच में, लकड़वाला उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। अब इन्होंने आपसे ऑर्डर पूछा जाता है कि किस ऑर्डर में इसे अरेंज करो, A B C D option देके कि सबसे पहले क्रोनोलॉजी वाइज कौन सी आई थी। उसके बाद अलग कमेटी ने क्या बोला था? अलग कमेटी ने बोला था कि अगर आप अर्बन एरिया में रह रहे हो तो 2100 कैलोरी ले रहे हो, 2100 से कम ले रहे हो तो आप गरीब हो, 2400 से कम ले रहे हो और रूरल एरिया में रह रहे हो तो गरीब हो। तो इन्होंने ये बोला था। लक्कड़वाला ने क्या किया था, एक तो कैलोरी इनटेक प्लस उन्होंने क्लोथिंग को इंक्लूड किया था और शेल्टर को, रोटी कपड़ा और मकान तीनों को इंक्लूड कर लिया था। सुरे-, सुरेश तेंदुलकर ने क्या किया था, उन्होंने ये बोला कि अगर आप अप्रोक्सीमेटली सत्ताईस रुपये पर डे खर्च कर रहे हो रूरल एरिया में और तैंतीस रुपये पर डे आप खर्च कर रहे हो अर्बन एरिया में, तब आप गरीब नहीं हो। सत्ताईस रुपये का मतलब होगा आपके पास आठ सौ सोलह रुपये पर मंथ और इसका मतलब है एक हज़ार रुपये पर मंथ। ये आपका एक्सपेंडिचर है, ठीक है, सत्ताईस रुपये पर डे रूरल एरिया में, तो आप गरीब नहीं हो। रंगराजन ने क्या बोला, रंगराजन ने क्या किया कि इसे प्लानिंग कमीशन ने सेटअप किया था। इस कमेटी ने सुजेस्ट किया पॉवर्टी लाइन कि मंथली एक्सपेंडिचर एक फैमिली फाइव मेंबर्स की फैमिली कितना कर रही है। अगर अड़तालीस सौ साठ रुपये एक फैमिली कर रही है रूरल एरिया में तो वो गरीब नहीं है, अड़तालीस सौ साठ या उससे ज़्यादा। अगर सात हज़ार पैंतीस अर्बन एरिया में कोई फैमिली कर रही है तो वो गरीब नहीं है। तो रंगराजन कमेटी ने फैमिली ऑफ 5 मेंबर्स की का एक्सपेंडिचर बताया कि अगर इतना एक्सपेंडिचर होगा तो वो फैमिली गरीब नहीं है। सुरेश तेंदुलकर ने पर पर्सन वाइज बताया था। लकड़वाला ने रो, रोटी, कपड़ा और मकान तीनों इंक्लूड किया था। अलग कमेटी ने कैलोरी इंटेक के ऊपर काम किया था। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके पास काफ़ी ज़्यादा। जो मोदी गवर्नमेंट और नीति आयोग अभी यूज़ करते हैं ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में फिगर, वो सुरेश तेंदुलकर मेथड के ऊपर डिपेंड होते हैं। नेक्स्ट है आपके पास एक नीति आयोग निकालते हैं। नीति आयोग कौन सा निकालते हैं? एमपीआई निकालते हैं, मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स। तो इसके अकॉर्डिंगली 25% जो इंडियन जनता है वो पुअर है, ठीक है। सिर्फ आपको नाम याद रखने हैं। और इसमें जो नंबर 1 पे है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बिहार 52% है, झारखंड जो आपके पास है वो 42% है और यूपी जो है वो 38% है। जो सबसे कम गरीबी है वो केरला में है, केरला में 0.7% है, उसके बाद गोवा में 3.76 है और सिक्किम में, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा आइडिया रखना है। नीति आयोग एमपीआई निकालता है, उसके अकॉर्डिंगली 25% और स्टेट्स इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में। नेक्स्ट है इकोनॉमिक सर्वे 2021 में बी एन आई इंट्रोड्यूस हुआ था। इसका मतलब है bare necessity index, full form याद रखना, बेयर नेसेसिटी इंडेक्स। इसके बारे में मेंशन है आपके पास इकोनॉमिक सर्वे 2021 में। तो आपको सिर्फ याद रखना है B N I, bare necessity index के बारे में एक लाइन अभी कि ये इकोनॉमिक सर्वे में वो था। अब इसने क्या फाइंड किया, इसकी फाइंडिंग क्या थी, जो हाईएस्ट प्रोग्रेस है वो किसमें है, केरला में, पंजाब में, हरियाणा, गुजरात में। लोएस्ट प्रोग्रेस किसमें है, उड़ीसा में, झारखंड में, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा में, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास एक थ्योरी है trickle down theory. Trickle down theory आपसे पूछी जा सकती है, पॉवर्टी से रिलेटेड होती है। Trickle down theory, trickle down theory का मतलब है कि income flow from rich to poor, income flow from rich to poor, तो इसे बोलते हैं ट्रिकल डाउन थ्योरी। कोई यहाँ पे अमीर बंदा है, उसके पास बहुत सारे पैसे हैं, तो वो नीचे की तरफ सर्कुलेट होंगे, वो पुअर के पास सर्कुलेट होंगे वो पैसे, ठीक है, बहुत सारे पुअर्स के पास। तो इसे बोलते हैं income flow from rich to poor, trickle down theory. सिर्फ एक लाइन में याद रखना है, अभी हम बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जा रहे, रीजन बीइंग कि ये सिर्फ एक रिवीजन क्लास है, ठीक है। उसके बाद आपके पास इकोनॉमिक सर्वे 2023 में एक डाटा था जो इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके पास। जो परसेंटेज पॉपुलेशन है जो रूरल एरिया में रह रही है वो 65% है 2021 के अकॉर्डिंगली, और 47% ऑफ पॉपुलेशन डिपेंड करती है एग्रीकल्चर के ऊपर, 47%। ये इकोनॉमिक सर्वे 2023 का लेटेस्ट डाटा है, 47% of Indian population depend on agriculture, said by economic survey 2023।
अब हमने देख लिया, हमने क्या क्या देखा, सबसे पहले पॉवर्टी होती क्या है, ठीक है, इसकी डेफिनेशन देखी, फिर हमने देखे कि उसके रीजंस क्या होते हैं, ठीक है, उसके बाद हमने उसको मेज़र करने के लिए मेज़र करना था उसको, तो हमने जो इंटरनेशनल मेथड्स है वो देखे, जो नेशनल मेथड्स है वो देखे। उसके बाद हमें इसे रिमूव करना है, पॉवर्टी को क्या करना है, रिमूव करना है। तो रिमूव करने के लिए आप सोच सकते हो कोई सुजेशंस या कुछ भी ऐसे इन जनरल। तो सबसे पहले आपके पास एक इंपॉर्टेंट चीज़ है S D G one goal, sustainable development goal number one. ये इसी के साथ डील करते हैं कि आपको पॉवर्टी को रिमूव करना है, पॉवर्टी को क्या करना है, रिमूव करना है। इसके अकॉर्डिंगली 2030 तक जीरो होमलेस होने चाहिए, zero homeless, hundred percent household होने चाहिए, ठीक है, सिर्फ दस percent population living below poverty line, सिर्फ दस परसेंट रह जाने चाहिए। अगर अभी बीस तीस परसेंट है तो दो हज़ार तीस तक सिर्फ दस परसेंट रह जानी चाहिए, ठीक है। तो पॉवर्टी को रिमूव करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सबसे पहले एस डी जी है। उसके अलावा आप क्या सोच सकते हो कि एक तो ट्रेनिंग, कुछ भी ट्रेनिंग दो तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट वाला पार्ट हो, बैंक्स लोन दे ईजिली, ठीक है, स्कीम्स को बेटर इम्प्लीमेंट किया जाए। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम जो आपके पास है मनरेगा, कि एम्प्लॉयमेंट दो तो एम्प्लॉयमेंट से क्या होगा, पॉवर्टी रिमूव होगी। M G Mahatma Gandhi national Rozgar employment guarantee scheme, तो ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ये core of the core scheme है। इन दोनों वर्ड्स के ऊपर हम डिस्कस करेंगे किसी और वीडियो में, centrally sponsored scheme, core of the core scheme, ठीक है। ये क्या कहते हैं कि अगर कोई भी रूरल एरिया है, ठीक है, उसमें आपको ना किसी भी जो अनस्किल्ड वर्कर है उसे सौ दिन का रोजगार देना पड़ेगा। वो उस रोजगार में क्या करेगा, कोई कैटल शेड बनाएगा, ठीक है, कोई पॉन्ड बनाएगा, कोई वेल बनाएगा, कोई वर्मी कंपोस्ट प्लांट बनाएगा, ठीक है, आंगनबाड़ी सेंटर बनाएगा, तो रेनोवेट करेगा उसको। ऐसे काम उसे करने पड़ेंगे रूरल एरिया में। उसमें मशीनरी और कॉन्ट्रैक्टर अलाउड नहीं है, ठीक है। जो वेजेस का कॉस्ट होता है वो हंड्रेड परसेंट यूनियन लेती है, जो वेजेस का कॉस्ट है वो हंड्रेड परसेंट यूनियन लेती है, और जो मटेरियल का कॉस्ट आएगा वो सेवेंटी फाइव परसेंट यूनियन लेती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है ये वाली चीज़। जो इसमें वेजेस दी जाती है ना मजदूरों को, वर्कर्स को, वो दी जाती है सीपीआई के अकॉर्डिंगली। किसके अकॉर्डिंगली? सीपीआई रूरल के अकॉर्डिंगली। सीपीआई और डब्ल्यूपीआई ये आपके पास रिलेटेड है इन्फ्लेशन से, तो इनको डिटेल में पढ़ेंगे इन्फ्लेशन वाले टॉपिक में, ठीक है। तो मनरेगा में कितनी वेजेस मिलती है वो सब आपके पास ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पर हाँ ये इंपॉर्टेंट था कि मनरेगा किसके लिए हेल्पफुल है कि एम्प्लॉयमेंट दो, एम्प्लॉयमेंट दोगे तो आपके पास पॉवर्टी रिमूव होगी।
बाकी आपके पास क्या है पॉवर्टी को रिमूव करने के लिए नेशनल लाइवलीहुड मिशन। इसमें क्या दिया जाता है, पहले आपको स्किल देंगे, फिर आपको स्किल देने के बाद लोन देंगे, ठीक है, ताकि आप अपना धंधा शुरू कर सको। तो इसे दो पार्ट्स में ब्रेक किया गया नेशनल लाइवलीहुड मिशन, मिशन को, एक तो ये अर्बन और एक रूरल के लिए। तो दोनों के लिए ऐसे बोला है दीनदयाल अंत्योदय योजना, ठीक है, और इसके लिए भी दीनदयाल अंत्योदय योजना बोला हुआ है, दीनदयाल, दीनदयाल अंत्योदय योजना, ठीक है, national urban livelihood mission, Deendayal Antyodaya Yojana, national rural livelihood mission. ये जो रन होते हैं ये होते हैं ministry of housing and urban affair MoHUA, और ये होते हैं ministry of rural development M O R D. तो इसकी बहुत डिटेल्स में तो नहीं जा रहे अभी हम। उसके अलावा एक जो कमेटी बनी थी वो दिशा कमेटी बनी थी, दिशा कमेटी 2016 में बनी थी आपके पास। इसकी फुल फॉर्म क्या है, district development coordination and monitoring committee, district development coordination and monitoring committee. Poverty removal के लिए 2017 में आपके पास क्या आया था, मिशन अंत्योदय, ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने वो किया था। फिर आपके पास आया था R U D S E T I, तो इसका मतलब क्या है, rural development, rural development and self employment, self employment training institute, ठीक है। मतलब इसमें क्या गया, क्या किया गया था कि जो अनएम्प्लॉयड यूथ है उनको ट्रेन करना है। और एक और था आपके पास स्माइल 75, स्माइल 75 किससे रिलेटेड है, स्माइल 75 ये रिलेटेड है कि सोशल जस्टिस मिनिस्टर ने ये चलाया था, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री ने to make 75 cities begging free, मतलब 75 शहरों को आपको भिखारी मुक्त बनाना है, ठीक है। Smile 75, UBI universal basic basic income, मतलब कि आप हर इंडिविजुअल को एक फिक्स अमाउंट 5000, 6000 जितनी भी फिक्स अमाउंट है, हर जो भी गरीब आप सोचते हो उसको मंथली दे दीजिए, तो वो पॉवर्टी से रिमूव हो जाएँगे, क्योंकि वो जितने भी क्राइटेरियाज है उसको उससे बाहर आ जाएँगे जो हमने मेज़र करने के लिए देखा था। तो ये भी एक मेथड हो सकता है यूबीआई। इसके क्या फ़ायदे क्या नुकसान है हम अभी उस डिबेट में नहीं जा रहे, सिर्फ आपको एक बेसिक आइडिया दिया है। तो एक बार रिवाइज करें अगर हम, तो एस डी जी वन सबसे पहले बात करते हैं कि पॉवर्टी को रिमूव करना है 2030 तक, ये कहते हैं कि जीरो होमलेस होने चाहिए, जो बिलो पॉवर्टी लाइन लोग हैं वो 10% तक रह जाने चाहिए। MNREGA scheme centrally sponsored scheme है, ये core of the core scheme है। इसमें जो वेजेस कॉस्ट होता है वो 100% यूनियन देते हैं और जो मटेरियल कॉस्ट होता है वो 75% यूनियन देते हैं।
फिर नेशनल लाइवलीहुड मिशन है, ये अर्बन और रूरल दोनों डिफरेंट है। दिशा कमेटी थी, डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमेटी थी। फिर 2017 में रूरल डेवलपमेंट था, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ट्रेनिंग इम्प्लीमेंटेशन। फिर यूनिवर्सल बेसिक इनकम का कंसेप्ट है स्माइल 75। तो ये सब आपको आइडिया रखना है। पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए अभ्यासकुल क्लासेज के साथ। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, रिवाइज करेंगे कोई और topic.